दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं छह स्टॉक्स का stock bonus and dividend announcement को कवर करने जा रहा हूं। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush। आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है एपटेक लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 488 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस किया था टू इस टू फाइव के रेशियो से, जिसका मतलब यह है अगर आपके पास में इस कंपनी के पांच स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको दो स्टॉक्स एज अ बोनस मिलेंगे, मतलब टोटल में यहाँ पे आपके जो पांच स्टॉक्स हैं वो सात स्टॉक्स में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इस stock bonus को देने की जो एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट है अब वो अनाउंस कर दी गई है। एंड एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट फोर्टीन ऑफ जुलाई की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है एक्सप्लो सॉल्यूशंस लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1611 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है फाइव रुपीस का एंड इस Dividend को भी देने की जो एक्स डेट है वो फोर्टीन ऑफ जुलाई की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्टीन ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है महिंद्रा एंड महिंद्रा। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 1377 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। इस कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस करा था 16.25 रुपीस का एंड इस Dividend को भी देने की जो एक्स डेट है वो फोर्टीन ऑफ जुलाई की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि फोर्टीन ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है मवाना शुगर्स लिमिटेड। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 99 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है थ्री रुपीस का एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो सेवेंथ ऑफ जुलाई की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि सेवेंथ ऑफ जुलाई की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है जियोजीत फाइनेंशियल। कंपनी का करंट स्टॉक प्राइस 45 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे Dividend अनाउंस कर दिया है 1.50 रुपीस का एंड इस Dividend को देने की जो एक्स डेट होने वाली है वो थर्ड ऑफ जुलाई की होने वाली है। एंड वही जो रिकॉर्ड डेट है वो भी सेम डे की होने वाली है, यानी कि थर्ड ऑफ जुलाई की। आइए बात करते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है H C L technologies limited. Company का करंट स्टॉक प्राइस 1133 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग ऑर्गेनाइज कर दिया है ट्वेल्थ ऑफ जुलाई को एंड इस बोर्ड मीटिंग का जो पर्पस रहने वाला है वो Dividend को लेकर और क्वार्टरली रिजल्ट्स को लेकर रहने वाला है। अब काफी ज्यादा लोग एक्सपेक्ट कर रहे हैं अब जो क्वार्टर वन के रिजल्ट्स आने वाले हैं वो IT sector के काफी ज्यादा वीक आने वाले हैं। तो देखना यह रहेगा कि अगर कंपनी के रिजल्ट्स पिछले क्वार्टर से ज्यादा अच्छे आते हैं और साथ ही साथ में कंपनी एक डिसेंट Dividend अनाउंस कर देती है तो डेफिनेटली इस स्टॉक में हमें एक शानदार रैली देखने को मिल जाएगी। तो जरूर से आप एच सी एल टेक्नोलॉजीज को अपनी वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लीजिएगा। अब अगर आपको बाकी किसी भी स्टॉक को परचेस करना है ताकि यहाँ पे आपको उनके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए तो आपको उन स्टॉक्स को उनकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस करना होगा। बाकी आज के वीडियो के अंदर इतना ही। यही छह स्टॉक्स थे जिनका stock bonus and dividend announcement मैं कवर करने वाला था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा, इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Finomedia के अंदर आपको ऐसी स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.